हेलो गाइस, आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आ, तो आज मैं आपके साथ इस video में बात करने वाली हूँ anti-ageing products के बारे में। यस, ये जो प्रोडक्ट्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये आप लोग की रिकमेंडेशंस है, उसके day and night creams हैं। और इसको मुझे ज़्यादा देर नहीं हुई है यूज़ करते हुए, बट स्टिल मैं चाह रही हूँ कि मैं इसको भी इसका जो बिगिनर एक रिव्यू है वो आपको दूँ, और जैसे जैसे ये वर्क करेगी या नहीं करेगी उसके बारे में मैं आपको एक नेक्स्ट video में बताऊँगी। तो मैं यहाँ बात कर रही हूँ ये lotus हर्बल्स की youthrx Geneplex anti ageing day and night cream के बारे में, ठीक है। तो गाइस ये बेसिकली एक daycream है और एक nightcream है, ये देखिए। तो आ, अब मैं इसका अच्छे से आपको रिव्यू बताऊंगी, इसका टेक्सचर बताऊंगी, इसे कैसे यूज़ करना है ये भी बताऊंगी, एंड मैं इसे कैसे यूज़ करती हूँ ये भी बताऊंगी। तो चलिए हम जल्दी से video स्टार्ट करते हैं। So let us start with the daycream. तो पैकेजिंग कुछ ऐसी दिखती है, ये ऐसे एक बॉक्स में पैक होके आता है, ये देखिए। और इस पे सारी चीज़ें मेंशन्ड है। सबसे अच्छी बात है इसके अंदर SPF 25 है, SPF 25 PA plus plus plus. अब इसमें SPF है तो आपको ये नहीं है कि आपको SPF लगाना ही नहीं है। अब ये SPF है, इसके बाद आपको ऊपर से अपनी एक और SPF लगानी बहुत ज़रूरी है। बट कभी बाय चांस आप भूल जाती हैं लगाना तो देन इट्स टोटली फाइन, कभी कभार चलता है बिकॉज इसके अंदर भी SPF है। कि इसमें जो लिखा है visibly reduces the fine lines, wrinkles and makes skin look younger in 7 days. So skin देख लीजिए मेरी, आप इसको यूज़ कर रही हूँ, इसको यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट 5-6 दिन हुए हैं मुझे, ज़्यादा दिन नहीं हुए, दिन ही हुए हैं मुझे, बट मुझे स्किन थोड़ी अच्छी लग रही है। wrinkles पे काम किया नहीं किया, wrinkles इतने हैं नहीं मेरे, बट anti-ageing products मैं यूज़ करती हूँ बिकॉज मुझे प्रोटेक्ट करनी है अपनी स्किन को लॉन्ग टर्म में। wrinkles का मैं आपको कह नहीं सकती, बट अगर एक ब्राइटनेस की बात करें तो येस, थोड़ी सी मेरी स्किन ब्राइटन हुई है। ये आपके सामने रिजल्ट्स हैं इसके, ये 5-6 दिनों के रिजल्ट्स हैं। मैं अब आपको दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसी दिखती है। तो बेसिकली गाइज इट क्लेम्स कि ये रिड्यूस करता है fine lines, wrinkles, blemishes and spots और स्किन को फर्मर, यंगर और ग्लोइंग बता, बनाता है। तो 5-6 डेज़ में थोड़ा बहुत रिजल्ट मुझे दिखा है। मैं डे टाइम नाइट टाइम बस यही यूज़ कर रही हूँ फिलहाल, जस्ट टू टेस्ट इट, नहीं तो मैं बहुत सारी चीज़ें यूज़ करती हूँ, मतलब मेरी जो पर्सनल फेवरेट है including vitamin C. So guys ये अंदर से ये एक ऐसी लेविश सी बॉटल है, ये कांच की बॉटल है, आप देख सकते हैं, एंड इस पर सारी चीज़ें मेंशन है। इसका, इसका प्राइस भी मैं आपको बता देती हूँ, ये आपको पड़ेगी 695 में, ऑफ में ये आपको 500 तक भी मिल सकती है या 550 तक भी मिल सकती है, वो डिपेंड करता है कौन सी साइट आपको कितना ऑफ दे रही है। So let's open it and let me show you the texture as well. तो गाइज ये इसका टेक्सचर है, ये देखिए, इसका टेक्सचर अगर मैं आपको बात करूँ तो अगर आपने निविया यूज़ की है तो ये इसका टेक्सचर काफ़ी हद तक उसके जैसा है। वैसे तो मैं इतनी थिक टेक्सचर वाली क्रीम्स जो है वो यूज़ नहीं करती हूँ डे टाइम में, बट टू माय सरप्राइज़ इसका टेक्सचर थिक है, बट ये बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है स्किन के अंदर, जैसा कि आप इधर देख सकते हैं। एंड हैवी uh, नहीं लगती है, फील नहीं, हैवी फील नहीं होती है स्किन पर। अब देखिए इसमें एस पी एफ है, anti-ageing है, तो इतना आप एक्सपेक्ट कीजिए कि ये थोड़ी थिक होगी। अगर ये लाइट होगी तो it's not anti ageing, it's not having S P F. तो ये देखिए टोटली अब एब्जॉर्ब हो चुकी है। बात करें फ्रेगरेंस की तो येस इसमें फ्रेगरेंस है, अच्छी खासी फ्रेगरेंस है। मुझे फ्रेगरेंस से पर्सनली बिल्कुल भी इशू नहीं है, बट जिनको है तो उनको मैं बता दूं कि इसमें फ्रेगरेंस है तो आप देख सकते हैं। बाकी बात करें एब्जॉर्प्शन की और इसकी ऑयली स्किन पे ये कैसी जाएगी, तो ये देखिए गाइस इट्स टोटली एब्जॉर्ब्ड, बिल्कुल ड्राई हो चुका है, बिल्कुल भी ड्राई, बिल्कुल भी ऑयलीनेस नहीं है। सबसे अच्छी चीज़ मुझे इसकी ये लगी कि स्किन पे बैठती नहीं है। आई हेट द क्रीम्स जो कि स्किन के ऊपर बैठ जाती हैं, बिल्कुल ये बिल्कुल वैसी नहीं है, ये गायब हो चुकी है, स्किन में एब्जॉर्ब हो चुकी है totally. So if you have oily skin definitely you can try this one. Morning time में बस अपना फेस वॉश कीजिए एंड जस्ट ये, अगर आप टोनर यूज़ करती हैं तो टोनर यूज़ करिए, उसके बाद आप ये क्रीम लगाइए, या अगर आप हियालुरोनिक एसिड यूज़ करती हैं तो ये आ, सबसे पहले toner, then your hyaluronic and फिर अपनी ये क्रीम लगाइए and you are good to go. उसके बाद आपको अपना एस पी एफ लगाना है एंड आप टोटली लाइक आपको कुछ किसी और चीज़ लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसको विटामिन सी के साथ मत लगाइए, मैं आपको बोलूँगी विटामिन सी आपको स्किप करना पड़ेगा अगर आप ये लगा रहे हैं तो। मत, दोनों सेम काम करते हैं तो डोंट वरी अबाउट दैट। मैंने अब स्किप की हुई है एक हफ्ते से, मैं नहीं लगा रही हूँ विटामिन सी एक हफ्ते से, बट रिजल्ट्स ठीक मिल रहे हैं, अच्छे मिल रहे हैं, कंफर्टेबल है स्किन पे। सो या अब चलिए nightcream के बारे में बात करते हैं। सो गाइस चलो let's talk about this night cream. Same चीज़ें हैं, सेम इंग्रेडिएंट्स है, सेम क्लेम है कि सेवन डेज़ में आपको अच्छी स्किन देता है एंड बस इसमें डिफरेंस है कि इसके अंदर आपको एस पी एफ नहीं मिलेगा। Of course it's a night cream तो एस पी एफ नहीं होगा क्योंकि रात को हमें एस पी एफ की ज़रूरत नहीं है। आ, इसका टेक्सचर की बात करें तो टेक्सचर जो है daycream से काफ़ी लाइट है, सेम वही पैकेजिंग है, heavy thick glass packaging. I am not a fan of packaging, मैं पैकेजिंग पे ज़्यादा ध्यान नहीं देती हूँ। तो ये देखिए गाइज, ये कुछ ऐसी दिखती है। आ, So this one is quite lighter than the day cream. Of course difference यही होगा कि उसके अंदर एस पी एफ है, दैट्स वाई वो थोड़ी सी थिक है, इसके अंदर एस पी एफ नहीं है, that's why it's lighter in texture. तो इसका टेक्सचर भी बहुत ज़्यादा स्मूथ और लाइट है, ये थोड़ा सा जेल टेक्सचर की तरफ जाता है। And look at this, absorbs in seconds. The most favourite thing of these creams are कि ये बहुत अच्छे से एब्सॉर्ब होती है और स्किन पे नहीं बैठती। मुझे बहुत ज़्यादा गंदा लगता है जब कोई क्रीम स्किन पे बैठती है। अभी भी मैंने लगाई हुई है, इट्स अ daycream, मैंने डे वाली लगाई है तो इसीलिए मैं आपको फेस पे नहीं लगा के दिखा रही हूँ। तो गाइज़ अब बात करें कि अब आपको एक, अ, यू नो एक ऑप्शन चाहिए डे एंड nightcream का। वैसे इसका प्राइस है, ये थोड़ी महंगी है उससे, ये सेवन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की है, बट ये आई गेस काफ़ी है इसमें, जो इसमें फिफ्टी ग्राम्स प्रोडक्ट है दोनों में, और काफ़ी चल जाएगी आपकी, दो तीन महीने आराम से चलेगी, क्योंकि थोड़ी सी लगानी है, बहुत ज़्यादा नहीं लगानी है। And guys of course patch test ज़रूर करना है, क्योंकि एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, PATCH TEST ज़रूरी है। गाइज ज़रूरी नहीं कि आप बोथ डे एंड नाइट में ही इसको लगाएं, दोनों खरीदें। मैं आपको बोलूँगी कि आप nightcream ट्राई कर सकते हैं पहले, या daycream ट्राई कर सकते हैं, एंड देन आप कॉम्बिनेशन दोनों का बना। रिजल्ट्स ये हैं, मैंने पाँच छः दिन से कुछ भी अपने फेस पे इवन हियालुरोनिक एसिड भी नहीं यूज़ किया है, एंड मैंने सिर्फ ये दो चीज़ें ही यूज़ की हैं। लुक एट माई स्किन, ये रिजल्ट्स हैं। मुझे अच्छा लग रहा है, फ्रेगरेंस है इसके अंदर भी, nightcream में भी आपको फ्रेगरेंस मिलेगी, but I don't have any issue with fragrance. इस पर लिखा है सभी स्किन टाइप्स के लिए है, सेंसिटिव स्किन के लिए भी है, बट सेंसिटिव स्किन वालों को मैं बोलूँगी आप प्लीज़ PATCH TEST कीजिए। पैच टे-, PATCH TEST बहुत ईजी है करना, आप पहले या तो यहाँ कर सकते हैं या यहाँ कर सकते हैं। छोटा सा एरिया लेना है, तीन चार दिन कंटिन्यूस लगाइए। मैं PATCH TEST एक दिन का PATCH TEST नहीं मानती हूँ, मैं कम से कम दो तीन दिन उसको टेस्ट करती हूँ, देन मैं पूरे फेस पे उसको अप्लाई करती हूँ, because of course it's very very important, ठीक है ना। तो this was the video. Oily skin, dry skin दोनों लगा सकते हैं। अब ड्राई स्किन वाले अगर उनकी स्किन ज़्यादा ही ड्राई है तो आप इसके बाद moisturizer भी लगा सकते हैं, बट आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मुझे लगता है कि ये बहुत होगा। सो यहाँ दिस वाज द video. मैं आपको इसका, मैं इसको अभी यूज़ कर रही हूँ, एंड, uh, मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि मैं इससे पहले लैक्टिक एसिड यूज़ कर रही थी, उसके रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे आए थे, एंड मैं आपको, uh, उसकी सारी चीज़ों के बारे में बताऊंगी। थोड़ी सी एलर्जी भी हुई थी मुझे उससे, बट वो कॉमन है जब हम एक्टिव इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं। सो या दिस वाज द video. मैं इसके बारे में आपको फ्यूचर में फिर से बताऊंगी। अभी मैं इसे यूज़ कर रही हूँ, अभी तो बहुत पड़ी है मेरे पास, तो मैं इसको यूज़ करूँगी। एंड, uh, आप चाहे तो daycream बाय कर सकते हैं, आप चाहे तो nightcream. मेरी तरफ से मुझे ये ठीक लगी है, you can go for it. एक antiageing है, स्पॉट्स रिमूव करती है, पिगमेंटेशन पे काम करेगी कि नहीं नो आइडिया, अभी तक कोई क्रीम काम नहीं की है पिगमेंटेशन पे, बट आप ट्राई कर सकते हैं ये। I don't have any idea, मुझे नहीं पता। सो यहाँ this was the video. अगर अच्छी लगी हो तो आप इसको एक लाइक they सकते हैं एंड आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ट्राई कर लीजिए। अच्छी हैं क्रीम्स, फ्रेगरेंस है, बट अच्छी लगी मुझे फिर भी। चलिए चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में। टूडल्स।